इस वीडियों हम लोग बात करने वाले हैं ओपो रेनो टू के बारे में तो कंपणी ने हाल ही में ट्विटर पे इसकी रिलीज डेट अनौंस की है पट रिलीज डेट के आलावा कंपणी ने यहाँ पे कोई भी डीटेल्स और कोई भी स्पेसिफिकेशन यहाँ पे शेयर नही हाँ आउर दूसरा होगा 20a की बात करते दो फोर सेसर मुझे लगता है तो मिड रिंज का जो फोवगा उसमें आपको 700 सीरीज के ठाटेशन के प्रोसर मिल सक्वीड और यो बात करते हैं इसकी डिप्ॉण करते दिप्ले में आपको दोनों ही vai calor में में मेरे हिसाब यहाँ पर मिल सकती है वही हम लोग camera के बात करें तो इस दोनों ही phone में आपको Cod camera setup मिल सकता है तो मेरे हिसाब से यहाँ पर 48MP या 64MP camera आपको यहाँ पर मेरे हिसाब से आपको 64 camera भी मिल सकता है क्योंकि realme अभी realme 5 जल्दी launch होने वाला है और realme announce किया है उसमे 64MP camera तो आपको सबको पता है realme और oppo इनकी parent company एक ही है तो यह दोनों ही अपने resources यूज कर सकते हैं तो 64MP camera हम लोग यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं चलिए बैटरी की बात करते हैं तो बैटरी में आपको 4065 mAh की बैटरी यहाँ पर मिल सकती है book 3.0 fast charging के साथ इसे साथ ही आपको यहाँ पर मिल सकता है टाइप 3 को प्राइजिंग के बात करें तो यह phone launch हो सकता है 30 to 50,000 की range में देखो इसके रेनो फर्स था उसका भी अभी प्राइज देखोगे आप 33,000 रुपीज है तो इस phone की प्राइजिंग सम्वेर अराउंड 35 और 33 के अराउंड हो सकती है आपको इस प्राइज के रेंज में आपको यह मिल सकता है तो प्राइजिंग मेरे इसाब से तोड़ी ज़्यादा होग यह था मेरा वीडियो ओपो रेनो 2 के बारे में तो देखते हैं launch के बाद company इसमें कौन से कौन से specification देती है हम लोग discuss करेंगे इसके launch के बाद आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज लाइक कीजिए अब मेरे subscribe कीजिए मेरे चैनल को और आपको कोई भी doubts हो इस phone के बारे में तो please comment section में मुझे बताईए